नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Alok Raj, welcome back to our YouTube channel easy life with Alok. दोस्तों, मार्केट में दो तरीके के न्यूज आ रही है, कुछ पॉजिटिव न्यूज तो कुछ नेगेटिव न्यूज, जिसका असर दोस्तों Crypto Market पे पड़ती है। अभी हाल में देखा दोस्तों कि रशियन की तरफ से, रशियन कंट्री की तरफ से न्यूज आई कि वहां का सेंट्रल बैंक जो है Cryptocurrency को पूरी तरीके से बैन को लेकर प्रपोजल रखी थी और इस न्यूज के आने के बाद जो है मार्केट में बहुत बड़ा गिरावट देखने को मिली है। लेकिन दोस्तों इस नेगेटिव न्यूज के साथ साथ में कुछ पॉजिटिव न्यूज भी आई है, जिसके वजह से अगर आज देखेंगे तो कुछ मार्केट में रिकवरी देखने को मिल रही है। जैसे कि आप देख रहे हैं बाइनेंस कॉइन जो है लगभग में 8 से 9% का रिकवरी देखा, देखने को मिल रही है। वहीं पर टेरा की बात करेंगे तो 20% से लेकर 21% तक का ग्रोथ देखने को मिल रही है पिछले 24 घंटे में। तो इसी के बीच में कुछ पॉजिटिव न्यूज आई है, जिसकी वजह से मार्केट में अभी थोड़ा सा ग्रीनरी यानी हरापन देखने को आपको मिल रहा है। तो एक जो न्यूज आ रही है सामने पॉजिटिव न्यूज, जो मैंने कल के वीडियो में भी आप लोगों को बताया था कि दुनिया का पहला कंट्री एल साल्वाडोर जो बिटकॉइन को एज ए लीगल कंटेंडर के रूप में एक्सेप्ट किया था और ये जो है 410 बिटकॉइन इस लोएस्ट प्राइस पे यानी छत्तीस हजार डॉलर पे बाई कर चुका था। ये न्यूज तो मैंने कल वाले वीडियो में भी आप लोगों को अपडेट किया था। लेकिन दोस्तों इस न्यूज के साथ साथ में कुछ और भी न्यूज आ रही है, जैसे कि फिलीपींस की Union Bank जो है वो अब Crypto Trading Services प्रोवाइड करने वाली है अपने कंट्री में। अब जो है ये Cryptocurrency को ये बैंक जो है पहली बैंक होगी फिलीपींस की जो Cryptocurrency को सपोर्ट करेगी, Cryptocurrency को एक्सेप्ट करेगी, स्वीकार करने वाली है ये बैंक, और वहां के लोगों को सर्विसेज प्रोवाइड करेगी Cryptocurrency से रिलेटेड। अभी वहां का सर्वे ये हुआ है दोस्तों कि अभी फिलीपींस के लोग जो है वन से टू परसेंट जो टू परसेंट अपने एसेट का वन से टू परसेंट जो है Cryptocurrency में इन्वेस्टमेंट करके रखते हैं और अनुमान लगाया जाता जा रहा है कि यही 3 से 5% हो जाएंगे आने वाले 5 सालों में, जिसके वजह से Union Bank ऑफ फिलीपींस जो है अब Crypto Trading Services, custodial services वगैरह प्रोवाइड करने वाले हैं। तो ये भी एक पॉजिटिव न्यूज है जिसके आने के बाद मार्केट में थोड़ा सा रिकवरी देखने को मिल रही है। दोस्तों तो यही मैं कहना चाह रहा हूं कि Cryptocurrency कभी भी किसी के कंट्रोल में तो एक तो है नहीं और ना ही कि कभी इसे बैन किया जाएगा। अगर एक साइड Cryptocurrency को बैन की बात चलती है तो दूसरे साइड देखेंगे तो उससे कहीं ज़्यादा लोग जो है इसे एक्सेप्ट भी कर रहे हैं, यानी इसकी एक्सेप्टेंस धीरे धीरे बढ़ती जा रही है। तो ऐसे सिचुएशन में जो लोग Cryptocurrency में अभी तक इन नहीं किए हैं तो आने वाला समय में आप देखेंगे बहुत ज़्यादा यहाँ पर प्लंज होने वाला है, यानी भीड़ काफ़ी ज़्यादा बढ़ेगी Cryptocurrency में और ऐसे ऐसे जो टॉप कॉइन्स है इसमें उछाल बढ़ोतरी काफ़ी ज़्यादा देखने को मिली है। अभी बिटकॉइन गिरी है तो ये कोई बड़ी चीज़ नहीं दोस्तों कि आप नोटिस करेंगे हर छः महीने पे सात महीने पे ऐसा गिरावट आपको हमेशा देखने को मिलेगा। जैसे कि पिछले अगर बात करें पिछले साल की तो अप्रैल मई मंथ में किस तरीके से Cryptocurrency में उसी तरीके से गिरावट आई थी, भारी गिरावट हुई थी और लगभग में 50 परसेंट का डाउन आ चुका था। उसी तरीके से अभी वापस आई है और अब जो है ये धीरे धीरे रिकवर करना शुरू करेगी। और जब याद रखेंगे, जब एक बहुत बड़ा गिरावट आती है Cryptocurrency में तो उसके बाद हमेशा चाहे बिटकॉइन हो या इथेरियम अपने ऑल टाइम हाई को अचीव करती है। पिछले बार भी जब गिरावट आई थी बिटकॉइन में तो उसके बाद से जब ये टॉप पे आई तो अपने ऑल टाइम हाई को अचीव कर ली और फिर वही चीज होने वाली है। इसी तरीके से अगर बात करेंगे एक और गिरावट की बिटकॉइन की दोस्तों, तो 2017 में भी ऐसे ही गिरावट आई थी, बहुत बड़ी गिरावट, जहां कॉइन जो बिटकॉइन जो है दोस्तों अपने ऑल टाइम हाई, उस समय के ऑल टाइम हाई 2000 डॉलर को टच करके काफी ज्यादा नीचे आ गई थी। तो वही मैं कहना चाह रहा हूं कि इस तरीके से फ्लक्चुएशन यानी मार्केट में भारी गिरावट हर छह महीने यानी साल में आपको देखने को जरूर मिलती है। तो इससे पैनिक होने की जरूरत नहीं है। एक सिस्टमेटिक ढंग से अगर आप इन्वेस्टमेंट करते हैं, डिप में बाई करने के कैपेसिटी रखते हैं, एक फंड रखते हैं, तो कभी भी आप लॉस में नहीं रहने वाले हैं दोस्तों। तो चलिए दोस्तों, आज की इस वीडियो में बस इतना ही। फिर कुछ अपडेट आता है तो मैं आपको अपडेट शेयर करता रहूंगा।